अखिल भारती विद्धयार्ती परिशद महानगर दौरा आयोझीत उभरता भारत नई आश्याय विश्यक 16 पंचायत कारेकरम का आयोजन सरस्ती विद्यमंदिर महिला महाविद्याले आरंगर के सबागार में किया गया कारकरम के मुख्य वक्ता के रूप में प्रोफेसर सुष्मा पांडे के अलावा अनामिका सिंग सहित अन्य पदादिकारी और कालिज की छात्राएं मौजूद रही इस मौके पर अपने संबोधन में वक्ताओं ने कहा कि लोग सबा चुनाओं में अपने मतों का परियोग सोच समझ कर करें जिससे नए भारत का उदय हो सके इस मौके पर अकिल भारती विद्यारती परिशत की परदेश उपाद्धेश डाक्टर सुष्मा पांडे ने कहा कि पिछले वर्षों से में भरष्टा चार परिवारवाद, जातिवाद, छेतरवाद की राजनीत का बोलबाला सरकारी नीतियों में दिखाई देता रहा पिछले दिनों उसका दमन होते देखा गया वर्षों की राष्ट्रवादी सरकार इन सभी बातों से उपर उठकर एक सुंदर सशक लिक्सित भारत के निर्माद का संकर पले कर आगे बढ़ रही है गोरक्टू नीव से बात करते हुए कालेज की छात्रा रेनू सैगल और एबी वीपी की परदेश उपाद्धेश डाक्टर सुष्मा पांडे ने कहा प्रक्रिया का इस्ता बनेंगे तो हम उसका लाव नहीं ले पाएंगे जिसलिए हम उसको चुनते हैं वो काम हमारा नहीं हो पाएगा कि हम लोग आप सबको पता होगा कि अपने सरकार को कई बार करते हैं क्योंकि जहां गलत होता है हम उसके खिलाव विरोद करते हैं कई बार हम पुतला विद्यान करते हैं अपने नेताओं का जहां जहां गलत होता है उसके लिए आवाज उठाते हैं यह अटल ब्यारी वाजपई के साथ भी हुआ है रजना सिंक के साथ जब में महारा गुर्वन्ती था पिछले गत्वर्स में तो कस्मियर का मुद्धा था उसको उनको प्रिटिसाइज किया था तो यह हमारा करता प अंजाब सिंद गुजिराद मराटा राविल उतितल बंग बिन्य इमाचल यहुना गंग उचल जलरितरंग तब शुग नामे जागे तब शुग आशिष मागे गाये तब जय गाथा जनली गड़ मंगल दायक जय यही भारत वाग्य विधाता जय ही जय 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 ही जो सारे युवाओं को संगठित किया और संगठित करके जो हम लोग कारे कर रहे हैं और अभी प्रगती की ओर हैं हम लोग और नई आशाएं नई दिशाएं जो हम लोग अपेच्छाएं रख रहे हैं उस पे भी गवर्मेंट बहुत कुछ कर रही है और उसी के बिहाफ में हम हम लोग का जो भारत है उभरता भारत नहीं आशाएं उस पे हम लोग चर्चा कर रहे हैं आज चर्चा किया हम लोगों आज ये व्याख्यान जो है ये मेरा चात्र चात्र वो चात्राओं के साथ एक संपर्ग था इस पर हम लोगों ने मैंने विद्ध्यारतियों से ये सुरक्षा, विदेश नीती, आर्थिक नीती, हमारी समाजिक नीती, हमारी आध्यात्मिक परिप्रेक्ष, हमारी धार्मिक्ता, हमारे संस्कार, हमारे मूल, जीवन मूल, किन-किन और सिक्षा, ऐसे ये जो छेतर थे, हम कितना बदलते चले आए, और उन सारे बदलाओं के परि जो चीज़ें थी आज हमारे देश के अंतरिक बार सुरक्शा यह विश्व के जो हमारे देश की जो यह सारे बढला होते इसके प्रती विश्व किस प्रकार का दिश्टी कोंड रखने लगा जो एक कमजोर भारत मजबूर भारत था वो आज किस प्रकार मजबूत भारत हो गया यह जो परिवर्तन जो इतनी हमने इकतर साल की जर्णी यात्रात हैं की वो उस पर मैंने बच्चों विद्यार्तियों के साथ एक हम लोगों ने बातचीत की व आज हमारा विश है रहा